हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका civil servicepuर यूट्यूब चैनल में। सो गाइस, आई होप कि आपको नोटिफिकेशन मिल चुका होगा कि State PCS का मीन्स यूपी पीसीएस का पेपर कब है और संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी का पेपर कब है। ठीक है, दोनों पेपर मई मंथ में है और बी बीपीएससी की अगर बात करें तो 12 फरवरी को है। ओके, सो उन एग्ज़ामों को देखते हुए आज का हमारा पहला क्वेश्चन है और एक ही क्वेश्चन रहेगा। देखिए, ये कोई कंप्रिहेंशंस प्रिपरेशंस वीडियो नहीं है। आपको अपने आप में ये देखना है कि आपका जिस भी सब्जेक्ट का क्वेश्चंस है, चैप्टर का है, सेगमेंट का है, आपकी प्रिपरेशंस उस पर कितनी अच्छी पकड़ हो चुकी है उस टॉपिक पे। सो एक दो क्वेश्चन से पता चल जाता है कि हमें और डीप पढ़ना है, क्योंकि हमारे पास समय अभी है, पर्याप्त समय है, हम बहुत अच्छे से फोकस टॉपिक पे कर सकते हैं। ठीक है, सो आज का हमारा जो पहला क्वेश्चंस है, हालांकि एक ही क्वेश्चंस रहने वाला है, क्लियर। सो ये फंडामेंटल राइट से क्वेश्चंस है और क्वेश्चन क्या है कि मूल अधिकारों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। यानी इसमें टोटल तीन स्टेटमेंट दिए हैं, उनको ये बताना है कि इसमें से कौन सही है और ये किस चैप्टर की सेगमेंट से लिया गया है, तो ये फंडामेंटल राइट से लिया गया है। क्लियर। सो आपके सामने ऑप्शन भी है और इसके स्टेटमेंट क्या है, तो उसको हम करते हैं। वे अनुलंघनीय प्रकृति के हैं और उनमें संशोधन नहीं किया जा सकता। जो पहला स्टेटमेंट है क्या कह रहा है कि मूल अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। सो ये कह रहा है कि जो मूल अधिकार है अनुलंघनीय है कि प्रकृति के हैं और उनमें संशोधन नहीं किया जा सकता। दूसरा ऑप्शन क्या कह रहा है कि वे राज्य और निजी व्यक्ति दोनों की कार्रवाइयों के विरुद्ध उपलब्ध है। और तीसरा क्या कहता है कि वे कार्यपालिका और विधायिका दोनों की निरंकुशता पर नियंत्रण के रूप में कार्य करते हैं। ठीक है, सो जो पहला ऑप्शन है कि वे अनुलंघनीय प्रकृति के हैं और उनमें संशोधन नहीं किया जा सकता। ठीक है, सो देखिए ये तो बिल्कुल ठीक है, क्लियर, बातें ठीक है, लेकिन अगर आप इसको और गौर से पढ़ेंगे और तरीके से पढ़ेंगे तो हमारे संविधान में मूल अधिकार के लिए क्या कहा गया है, ठीक है, कि जो संसद है वह संशोधन कर सकता है, उस अधिकार को सीमित कर सकता है, लेकिन किस सीमा तक, जिस सीमा तक जो संविधान का मूल संरचना है ठीक है, मूल संरचना जो है उसको टच ना करे, ठीक है, यानी संशोधन पॉसिबल है, ठीक है, लेकिन जो संविधान का मूल ढांचा है उसका उल्लंघन जब तक नहीं होगा संसद के द्वारा मूल अधिकार को सीमित किया जा सकता है। यानी ये जो स्टेटमेंट है कि अनुल्लंघनीय है तो गलत है भाई, बिल्कुल संशोधन किया जा सकता है, लेकिन एक सीमा तक, कब तक? जब तक संशोधन मूल ढांचा को टच ना करे, ठीक है। तो जो पहला ऑप्शन है वो तो गलत हो जाता है, ठीक है। अब दूसरे पे आते हैं, वे राज्य और निजी व्यक्तियों दोनों की कार्रवाइयों के विरुद्ध उपलब्ध है। ये बिल्कुल सही बात कहा गया है, ठीक है, कि जो फंडामेंटल राइट है वह राज्य अपना मनमानी न कर सके जिसके लिए नागरिकों को यह दिया गया है, ठीक है, क्लियर, ना कर सके जिसके लिए दिया गया है, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे अधिकार हैं जैसे अस्पृश्यता यानी छुआछूत जो होता है, आर्टिकल 17, ठीक है, का उन्मूलन आदि निजी नागरिकों के विरुद्ध भी उपलब्ध है। यानी जो हमारा फंडामेंटल राइट है, जब हम फंडामेंटल राइट का जब चैप्टर पढ़ते हैं तो उसमें बात लिखा गया है कि राज्य अपनी मनमानी न कर सके, अपनी सत्तारूढ़ता आपके प्रति न दिखा सके, किसी एक पक्ष के प्रति, किसी एक समुदाय के प्रति अपनी मनमानी कार्रवाइयों को न कर सके, जिसके लिए संविधान में लोगों को मूल अधिकार दिया गया है, ठीक है। और यहाँ दिया है निजी व्यक्तियों दोनों के कार्रवाइयों के विरुद्ध, यानी निजी व्यक्ति की बातें की जा रही हैं, ठीक है। लेकिन, लेकिन जो हमारा छुआछूत है, ठीक है, जो आर्टिकल 17 है, क्लियर, अस्पृश्यता, ठीक है, उसके विरुद्ध भी है, क्लियर। भाई आप किसी को नीचा नहीं दिखा सकते हो, आप किसी से छुआछूत का भे-, भे-, भेद नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो जो हमारा ऑप्शन 2 है वह सही हो जाता है, क्लियर। जो ऑप्शन 3 है, वे कार्यपालिका और विधायिका दोनों की निरंकुशता पर नियंत्रण के विरुद्ध कार्य करता है। बिल्कुल जो 2 और 3 है सेम स्टेटमेंट है, बस थोड़ा सा फिल्टर करने की बात है, तो ये भी बिल्कुल सही ऑप्शन है, बिल्कुल सही ऑप्शन है। अगर इसको और तरीके से जानना चाहेंगे तो जो मूल अधिकार होता है वो कार्यपालिका और विधायिका की जो शक्ति है को सीमित करता है, ठीक है, और इस प्रकार कार्यपालिका एवं विधायिका की निरंकुशता पर रोक लगाता है। भैया आप हम पे एक लिमिट तक मनमानी कोई भी बात कर सकते हो, उसके बाद अगर करते हो तो हमारा जो मूल अधिकार है हम उसके प्रति अपने मूल अधिकार को लेकर हम आवाज़ उठा सकते हैं, ठीक है, और हम कोर्ट में जा सकते हैं आर्टिकल किसके द्वारा, 32 के द्वारा, 32 के द्वारा। ओके, सो यहाँ पर जो भी ऑप्शन एक है जिसमें जिसमें वो तो पहले नंबर पे गलत हो जा रहा है, ठीक है।
दो तीन सही है, तो ऑप्शन सी सही है। सो एवरीबॉडी, आप इस तरह से अपने को चेक करिए कि आपका जो फंडामेंटल राइट है का जो चैप्टर है वो तैयार है कि नहीं। अगर थोड़ा सा भी इसमें उलझन हो रहा है तो अभी समय बहुत ज़्यादा है, तुरंत अपना लक्ष्मीकांत की बुक खोलिए और उसको दो से तीन बार पढ़ जाइए। आई होप कि आने वाले टाइमिंग में चाहे क्वेश्चंस कहीं से भी रहे फंडामेंटल राइट से, आप नहीं फंसोगे। So thank you so much for watching.